है। अब पूरा का पूरा जितना अभी तो आपने ये एक्सपेरिमेंट देखा, अब ये जो एक्सिस के फॉर्मेशन हो रहे हैं उसमें कुछ मॉलिक्यूलर मैकेनिज्म इन्वॉल्व होते हैं, वो कौन-कौन से हैं, ठीक। तो ये आप, आपने अभी तक इतना समझ लिया कि कैसे कौन-कौन सी लेयर कहाँ-कहाँ से बन रही है, फिर Organizer का क्या काम है, Organizer कहाँ से ओरिजिनेट हो रहा है, Organizer को इंड्यूस कौन कर रहा है, Nieuwkoop Center कर रहा है। फिर इसके बाद अब उनमें फिर भी डोर्सल या वेंट्रल बनने में फिर भी और प्रोटीन के भी इन्वॉल्वमेंट है, किस तरीके से क्या-क्या फेट हो रही है, तो अब हम लोग देखते हैं। अब जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये Nieuwkoop Center कैसे अराइज हो रहा है, किस तरीके से फॉर्मेशन हो रहा है। जब क्या होता है, अब यहाँ पे आप ये डायग्राम देख रहे हैं, देखिए यहाँ पे जब हम स्टार्टिंग में बता रहे थे कि जहाँ एग का फर्टिलाइजेशन होता है, स्पर्म की एंट्री होती है, वो वेंट्रल साइड हो जाती है, जहाँ पे ये होता है ये डोर्सल साइड हो जाती है। जो एनिमल हेमिस्फेयर या एनिमल पोल की तरफ जो साइटोप्लाज्म होता है वो डार्क पिगमेंटेड होता है, ठीक है, और जो इधर वाला होता है वो क्या होता है, लाइट पिगमेंटेड होता है। हम्म? और इसके बाद क्या होता है कि यहाँ पे कॉर्टिकल रोटेशन होता है जब फर्टिलाइजेशन होता है। तो जब फर्टिलाइजेशन होता है तो कॉर्टिकल रोटेशन होता है कितने पे, 30 डिग्री पे होता है। और जब कॉर्टिकल रोटेशन होता है तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे हमने बताया था कि एक एरिया मूव करता है, यहाँ पे ग्रे क्रेसेंट रीजन बनता है, ठीक है, ये हम लोगों ने पहले ही देखा था। अब इसके साथ साथ Nieuwkoop Center कैसे अराइज होता है, क्योंकि Nieuwkoop Center ही तो डोर्सल लिप या जो भी, अ, क्या बोलते हैं आगे चल के Organizer को इंड्यूस करता है, Nieuwkoop Center वो कैसे काम करता है, तो कैसे काम करता है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कुछ आपको ब्लू कलर की प्रोटीन दिख रही है, हम्म? ये है डिसेबल्ड प्रोटीन, डिसेबल्ड प्रोटीन। अब बताइए डिसेबल्ड प्रोटीन का इन्वॉल्वमेंट कहाँ पे था, डिसेबल्ड प्रोटीन का इन्वॉल्वमेंट कहाँ पे था, डब्ल्यू एन टी पाथवे में, ठीक है, डब्ल्यू एन टी पाथवे में इन्वॉल्वमेंट था डिसेबल्ड प्रोटीन का। तो यहाँ पे जब कॉर्टिकल रोटेशन होता है तो उस समय कुछ वेजिटल पोल पे डिसेबल्ड प्रोटीन होती हैं, वो शिफ्ट होती हैं, यहाँ पे शिफ्ट होती हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये डिसेबल्ड प्रोटीन है, यहाँ पे एक जी बी पी प्रोटीन है, जी बी पी प्रोटीन है, इनका नाम है G S K three binding protein, G S K three binding protein, G P B, ठीक है। तो यहाँ पे क्या देख पा रहे हैं आप कि ये एक जी पी बी प्रोटीन है, डिसेबल्ड प्रोटीन है, काइनेसिन है और ये यहाँ पे माइक्रोट्यूब्यूल्स हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे जब कॉर्टिकल रोटेशन हो रहा है तो ये इस तरह से मूव कर रहे हैं। हम्म, अब इसके बाद आगे क्या होता है, आगे देखिए क्या होता है।
पहले आप थोड़ा सा ये समझ लीजिए डब्ल्यू एन टी पाथवे के बारे में। डब्ल्यू एन टी पाथवे क्योंकि यहाँ पे इन्वॉल्व है तो आपको पता होना चाहिए डब्ल्यू एन टी पाथवे में क्या होता है कि इसका एक फिजिल्ड रिसेप्टर होता है। डब्ल्यू एन टी जब इससे बाइंड करता है तो बाइंड करता है तो क्या होता है कि डिसेबल्ड को क्या कर देता है, एक्चुअली में डिसेबल्ड ने क्या करके रखा है, इसको इनिबिट करता है, डिसेबल्ड इसको इनिबिट करता है, ठीक है। जब ये इनिबिट होगा GSK-3, क्योंकि GSK-3, अगर GSK-3 का काम क्या है, GSK-3 एक काइनेज है, काइनेज क्या करता है, बीटा कैटेनिन को फॉस्फोराइलेट कर देता है, ये फॉस्फोराइलेट हो गया। जब ये बीटा कैटेनिन फॉस्फोराइलेट होता है तो ये डिग्रेड हो जाता है। लेकिन डब्ल्यू एन टी पाथवे में क्या होता है कि इस बीटा कैटेनिन को न्यूक्लियस के अंदर जाना होता है, तो यही डब्ल्यू एन टी पाथवे होता है। मतलब कि जब कोई सिग्नल नहीं है तो बीटा कैटेनिन डिग्रेड होता रहेगा, न्यूक्लियस के अंदर नहीं जा पाएगा। लेकिन जब सिग्नल है, मतलब डब्ल्यू एन टी पाथवे जब चल रहा है तो बीटा कैटेनिन न्यूक्लियस के अंदर जाएगा। तो यहाँ पे क्या है कि डिसेबल्ड क्या करता है, डिसेबल्ड इनिबिट करता है, मतलब कि जैसे ही डब्ल्यू एन टी पाथवे activate होता है डिसेबल्ड को एक्टिवेट कर दिया जाता है, डिसेबल्ड इनिबिट करता है GSK-3 को, GSK-3 inhibit हो जाएगा तो बीटा कैटेनिन का फॉस्फोराइलेशन नहीं होगा और वो डिग्रेड नहीं हो पाएगा। जब वो डिग्रेड नहीं हो पाएगा तो वो जाएगा न्यूक्लियस के अंदर, ठीक। तो आपको ये याद रखना कि डिसेबल्ड क्या करता है, डिसेबल्ड GSK-3 को इनिबिट करता है, ठीक है, इतना आपको याद हो गया। हम्म, अब इसके बाद यहाँ पे देखिए, जब कॉर्टिकल रोटेशन, जब यहाँ पे कॉर्टिकल रोटेशन हो गया और ये जो GSK सॉरी डिसेबल्ड प्रोटीन यहाँ पे शिफ्ट हो गए वेजिटल पोल से कहाँ पे, डोर्सल मोस्ट वेजिटल साइड पर यहाँ पे शिफ्टिंग हुई इनकी। तो जब शिफ्टिंग हुई तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे देखिए क्या डिसेबल्ड और जीपीबी, ठीक है, कौन कौन सी प्रोटीन दिख रही है, डिसेबल्ड और जीपीबी। जीपीबी क्या है, GSK-3 बाइंडिंग प्रोटीन। अब इसका मतलब क्या है कि एक तो डिसेबल्ड भी क्या करता है, जीएसके को इनहिबिट करता है, डिसेबल्ड क्या करता है, जीएसके को इनहिबिट करता है, GSK-3 को इनहिबिट किया, और कुछ ऐसी प्रोटीन भी है जो कि जीएसके को बाइंड कर रही है। जब इस एरिया में जीएसके बाइंड मतलब इनहिबिट रहेगा, जब इस एरिया में जीएसके इनहिबिट रहता है तो इस एरिया में कुछ बीटा कैटेनिन होते हैं, वो बीटा कैटेनिन न्यूक्लियस के अंदर चले जाएंगे। जब न्यूक्लियस के अंदर जाएंगे तो डोर्सलाइजेशन हो जाएगा। समझ रहे हैं बात को? जब समझ रहे हैं बात को कि डिसेबल्ड और जीपीबी जब कॉर्टिकल रोटेशन होता है तो वेस्टल पोल पे ये जो डिसेबल्ड और जीपीबी बाइंडिंग प्रोटीन है वो यही Nieuwkoop Center है, ये ऐसे यहाँ पे आ जाता है। जब ये आता है तो ये क्या करता है कि यहाँ पे बीटा कैटेनिन तो समझ लीजिए कि सब जगह है, लेकिन बीटा कैटेनिन कहाँ न्यूक्लियस के अंदर है वहां इंपॉर्टेंट है, जहां न्यूक्लियस के अंदर होगा वहां डोर्सल साइड बन जाएगी, ठीक है, dorsal enrichment of beta catenin, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि आप देखिए कि डिसेबल्ड और जीपीबी, डिसेबल्ड क्या करता है, डिसेबल्ड करता है बीटा कैटेनिन को इनहिबिट, ठीक है, बीटा कैटेनिन को sorry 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 disabled inhibit inhibit करता है GSK-3 को, डिसेबल्ड इनहिबिट करता है GSK-3 को, और साथ में एक और प्रोटीन है जी, G B P, G S K binding protein. तो कुल मिला के सब इस एरिया में, इस एरिया में ही, क्योंकि ये सेंटर है तो इस एरिया में मीन्स कि डोर्सल साइड में, डोर्सल साइड में ही क्या हो रहा है कि डिसेबल्ड और जीपीबी GSK-3 को, देखिए डिसेबल्ड क्या कर रहा है, GSK-3 को इनहिबिट कर दे रहा है। जब GSK-3 inhibit हो जाएगा, जब GSK-3 inhibit हो जाएगा तो GSK-3 beta catenin को डिग्रेड नहीं करा पाएगा, ठीक है। GSK-3 beta catenin को डिग्रेड नहीं करा पाएगा तो बीटा कैटनिन न्यूक्लियस के अंदर जाएगा, और जब न्यूक्लियस के अंदर जाएगा, डोर्सल, जो डोर्सल साइड के न्यूक्लियस है वहां पे अंदर चला जाएगा बीटा कैटनिन और वो डोर्सलाइज हो जाएगा। समझ रहे हैं बात को? तो इस तरीके से क्या हो गया कि वेंट्रल साइड में no beta catenin in ventral nuclei, यहाँ पे क्या हो रहा है कि कोई भी बीटा कैटनिन नहीं है तो ये वेंट्रलाइज हो गया। यहाँ पे क्या है, बीटा कैटनिन न्यूक्लियस के अंदर चला गया तो ये क्या हो गया, डोर्सल साइड बन गई। समझ रहे हैं बात को? तो यहाँ पे इस तरीके से ये आ, पूरा होता है। तो यहाँ पे Nieuwkoop Center की बात की कि किस तरह से ओवरलैप करके Nieuwkoop Center बनाता है। यहाँ पे ये Nieuwkoop Center है तो ये क्या क्या है, यहाँ पे बीटा कैटनिन का एक्यूमुलेशन है, फिर यहाँ पे टीजीएफ बीटा सिग्नल है, कुछ नोडल और वेज ट्रांसलेशन है। मीन्स कि क्योंकि ये जो Nieuwkoop Center होता है वो कहाँ पे होता है, वो वेजिटल डोर्सल मोस्ट सेल पे इस जगह पे पाया जाता है ना। तो यहाँ पे क्या होता है, टीजीएफ बीटा सिग्नल होते हैं। टीजीएफ बीटा सिग्नल क्या होते हैं, नोडल सेल्स कुछ होती है, कुछ वेज, वेज वन सेल्स होती हैं। ये सब सेल्स मिलके Nieuwkoop Center का एक यहाँ पे अराइज हो जाता है। और ये Nieuwkoop Center क्योंकि बीटा कैटनिन को क्या करता है कि पूरे डोर्सल साइड में न्यूक्लियस के अंदर पहुंचा देता है, तो ये डोर्सलाइज हो जाता है। यहाँ पे क्योंकि यहाँ पे तो भाई वो सेंटर है नहीं, यहाँ पे जीएसके बाइंडिंग प्रोटीन नहीं है, डिसेबल्ड नहीं है इस एरिया में, तो इस एरिया में बीटा कैटनिन न्यूक्लियस के अंदर नहीं जाएगा, तो ये क्या जाए, हो जाएगा, वेंट्रलाइज हो जाएगा। इतना समझ में आया? इतना समझ में आया? ठीक है, तो इस तरीके से ये फॉर्मेशन हुआ। अब इसके बाद यहाँ पे देखिए वही सिंपल पाथवे सिंप्लीफाइड वे में बनाया गया कि डिसेबल्ड इनहिबिट करता है GSK-3, क्योंकि GSK-3 ने बीटा कैटनिन को इनहिबिट करके रखा है। इनहिबिट का मतलब कि ये GSK-3 phosphorylate करके फिर यूबिक्विटिनाइलेशन कर देता है, ठीक है, करवा देता है, तो बीटा कैटनिन डिग्रेड हो जाता है। तो जब डिग्रेड हो जाएगा बीटा कैटनिन तो फिर तो कोई काम हो ही नहीं सकता है। तो जब डब्ल्यू एन टी सिग्नलिंग चलती है तो क्या होता है, डिसेबल्ड एक्टिव होता है, एक्टिव होकर GSK-3 को इनहिबिट करता है, ये इनहिबिशन खत्म हो जाता है, बीटा कैटनिन फ्री हो जाता है, ये न्यूक्लियस के अंदर जाता है। न्यूक्लियस के अंदर होता है एक ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर TCF3, उससे बाइंड करता है। अभी हम आगे बताएंगे, आगे बताने वाले हैं TCF3 के बारे में। बाइंड करता है और जब TCF3 से बाइंड करता है तो वहां पे वो एक्टिवेट करता है कुछ जीन को जिनका नाम होता है CMOIs ट्विन जीन्स, ठीक है, C M O S twin genes activate करता है गूस्क्वाइड। गूस्क्वाइड बहुत इंपॉर्टेंट होता है डेवलपमेंट के लिए, गूस्क्वाइड को एक्टिवेट करता है। जब गूस्क्वाइड एक्टिवेट हो जाता है तो Organizer एक्टिविटी, मतलब Nieuwkoop Center का काम क्या है, Nieuwkoop Center का काम है Organizer को इंड्यूस कराना। Organizer की एक्टिविटी कैसे इंड्यूस होती है उसके लिए यहाँ पे पूरा पाथवे दिया है। मतलब कि Nieuwkoop Center में डिसेबल्ड प्रोटीन और GSK-3 binding protein move करती है कॉर्टिकल रोटेशन के थ्रू। मूव करने के बाद वो क्या करती है, बीटा कैटिन को डोर्सल साइड में न्यूक्लियस के अंदर डालती है। जब न्यूक्लियस के अंदर वो पहुंच जाते हैं तो वहां पे वो न्यूक्लियस के अंदर जाके क्या करते हैं, ट्रांसक्रिप्शन बाइंड करते हैं टी सी एफ थ्री से। टी सी एफ थ्री से बाइंड करके वहां पे दो जीन होते हैं सी एम ओ एस और ट्विन, उनको एक्टिवेट कर देते हैं। जब ये जीन एक्टिवेट होते हैं तो इनके एक्टिवेशन की वजह से गूस्क्वाइड एक्टिवेट होता है। गूस्क्वाइड जब एक्टिवेट हो जाता है तो Organizer की एक्टिविटी मतलब स्टार्ट हो जाती है। मीन्स कि Organizer की एक्टिविटी के लिए गूस्क्वाइड जीन बहुत इंपॉर्टेंट होता है और इस तरीके से Organizer की एक्टिविटी शुरू हो जाती है। तो इस तरह से क्या हुआ कि Nieuwkoop Center ने क्या कर दिया, Nieuwkoop Center ने Organizer की एक्टिविटी को इंड्यूस कराया, ठीक है, Organizer को इंड्यूस कराया। समझ में आ रही बात, समझ में आ रही है? हम्म, अब इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब कुछ यहाँ पे पॉइंट्स हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आपके एग्जाम में कभी-कभी ये सीधे लाइनों से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। The major factor that Nieuwkoop center in dorsal most vegetal cells is beta catenin result in lack of dorsal structure. Hmm? Moreover, injection of beta catenin into ventral side. अगर हम बीटा कैटनिन को वेंट्रल साइड में इंजेक्ट कर दें तो सेकेंडरी एक्सिस बन जाएगा। मीन्स कि बीटा कैटनिन अभी कहाँ था, डोर्सल साइड में था, ठीक है। अब, अब अगर हम किसी भी तरीके से बीटा कैटनिन को वेंट्रल साइड में इंजेक्ट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, सेकेंड एक्सिस बन जाएगी, इधर से भी बनेगा इधर से भी बनेगा, ठीक। तो बीटा कैटनिन एक तरीके से डोर्सलाइजेशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। और अगर हम बाहर से इंजेक्ट करते हैं वेंट्रल साइड में बीटा कैटिन को तो क्या हो जाएगा, इधर भी डोर्सलाइजेशन होने लगा। Beta catenin originally found throughout the embryo, सभी एम्ब्रियो में पाया जाता है, ठीक है। Often localize specially to opposite translocation of disabled protein from the vegetal pole to dorsal. कहने का मतलब यह है कि वैसे तो बीटा कैटिन सभी पूरे के पूरे एम्ब्रियो में पाया जाता है, ठीक है, लेकिन न्यूक्लियस के अंदर कहाँ जाता है, डोर्सल साइड में जाता है। अब किसी भी तरीके से अगर वेंट्रल साइड के न्यूक्लियस के अंदर इंजेक्ट करके न्यूक्लियस बीटा कैटिन को न्यूक्लियस के अंदर पहुंचा दिया जाए तो ये भी डोर्सलाइज होने लगेगा। तो कहने का मतलब ये है कि डोर्सल साइड इसलिए क्योंकि यहाँ पे Nieuwkoop Center से डिसेबल्ड प्रोटीन मिलती है, इसलिए यहाँ पे डोर्सलाइजेशन हो जाता है और यहाँ पे बचा हुआ वेंट्रलाइजेशन हो जाता है, ठीक। The from the research done on W N T pathway, beta catenin is targeted for destruction of glycogen synthase kinase three, G S K three, है ना। तो बीटा कैटनिन का डब्ल्यू एन टी पाथवे का काम क्या है, GSK-3 को मीन्स डिस्ट्रॉय करना या आप कह सकते हैं इनहिबिट करना डिसेबल्ड के through. Activated GSK3 block the axis formation. अगर GSK3 activated है, ठीक है, GSK3 activated है, तो जब वो एक्टिवेटेड रहती है तो वो बीटा कैटिन को न्यूक्लियस के अंदर जाने नहीं देगी, और जाने नहीं देगी तो फिर एक्सिस का फॉर्मेशन नहीं होता है। इफ इंडोजीनस, अब देखिए ये ध्यान से पढ़िए, if endogenous GSK3 is knocked out by dominant negative protein in ventral cells of early embryo, a second axis form. क्या कह रहे हैं कि इंडोजीनस GSK3 को अगर हम नॉक्ड आउट कर दें dominant negative protein in ventral cells of early embryo, a second axis form. मतलब कहने का मतलब है कि इन्होंने ये कहा कि GSK3 को कौन इनहिबिट कर रहा था, डिसेबल्ड। डिसेबल्ड तो Nieuwkoop Center से आ रहा था। अब इन्होंने कहा कि अगर वेंट्रल साइड में GSK3 को हम नॉक्ड आउट कर दें, भाई पूरे एम्ब्रियो में बीटा कैटनिन है, पूरे एम्ब्रियो में GSK3 भी है, ठीक है, वेंट्रल साइड में क्योंकि डोर्सल साइड में डिसेबल्ड और GSK बाइंडिंग प्रोटीन होती, इसलिए बीटा कैटिन न्यूक्लियस के अंदर चला जाता है, लेकिन बाकी जगह पे बीटा कैटिन को GSK3 इनहिबिट करके रखा है। अगर किसी तरीके से हम अंदर के GSK3 को नॉकड आउट कर दें, मतलब उसको एक तरीके से म्यूटेशन कर दें, वो हो ही ना, तो ऐसे केस में क्या होगा, जो वेंट्रल साइड होगी वो भी क्या बना लेगी, सेकेंड एक्सिस का फॉर्मेशन कर लेगी। बट GSK, समझ रहे हैं इस पॉइंट को, समझ रहे हैं ये जो लाइन लिखी उसको समझ रहे हैं, हम्म ठीक है, मतलब ये पूरा एम्ब्रियो है, बीटा कैटनिन है, ठीक है, बीटा कैटनिन पाया जा रहा है, GSK3 ने बीटा कैटनिन को इनहिबिट करके रखा है, बीटा कैटनिन अभी साइटोप्लाज्म है पूरे एम्ब्रियो के। डोर्सल साइड में Nieuwkoop Center से डिसेबल्ड मिलता है, डिसेबल्ड की वजह से क्या होता है कि डोर्सल साइड में बीटा कैटनिन न्यूक्लियस के अंदर चला जाता है, जब न्यूक्लियस के अंदर चला जाता है तो डोर्सलाइजेशन हो जाता है, और वेंट्रल साइड में बीटा कैटिन को GSK3 इनहिबिट करके ही रखता है, तो बीटा कैटिन न्यूक्लियस के अंदर नहीं जा पाता, इसलिए वेंट्रलाइजेशन होता है। लेकिन किसी तरीके से अगर हम वेंट्रल साइड में GSK3 को नॉकड आउट कर दें, मतलब कि उसको एक तरीके से म्यूटेशन कर दें या उसका जो उसका प्रभाव उसको खत्म कर दें, तो जब वो खत्म हो जाएगा तो बीटा कैटिन फ्री रहेगा न्यूक्लियस के अंदर जाने के लिए, और जो वेंट्रल साइड होगी वो भी सेकेंड एक्सिस का फॉर्मेशन कर लेगी। हम्म हम्म ठीक है, तो न्यूक्लियस के अंदर चला जाएगा तो सेकंड एक्सिस का फॉर्मेशन हो जाएगा। But GSK3 can be inactivated by GSK3 binding protein and disabled. These two proteins release GSK3 from the degradation complex and prevent the binding of beta catenin. मतलब कि वही डिसेबल्ड और जी GPB जो प्रोटीन होती है वो GSK3 को एक तरीके से बाइंड करके रखती हैं, इनहिबिट करके रखती हैं, ठीक है। तो इस तरह से डोर्सल वेंट्रल में किस तरह से Nieuwkoop Center और Organizer काम करता है वो आपने समझ लिया। हम्म, अब इसके बाद इसके स्पेसिफिकेशन कुछ और हैं, जैसे कि तीन सिग्नल मिलते हैं, जै-, जैसे आप देख रहे हैं ना कि यहाँ पे ये बन रहा है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये वेंट्रल साइड है, ये डोर्सल साइड है। डोर्सल वेंट्रल साइड तो आपने समझ ही लिया, हम्म, कि कैसे बन रही बीटा कैटिन, मॉलिक्यूलर मैकेनिज्म आपने समझ लिया, बीटा कैटिन की वजह से ऐसा हो रहा है। हम्म, इसके साथ साथ अब यहाँ पे ये और भी चीज़ें कुछ हैं कि कुछ और जीन के एक्टिवेशन होते हैं जिसके थ्रू और भी चीज़ें, मतलब मीजोडर्म जैसे बन रहा है या एक्टोडर्म बन रहा है, वो कैसे, उसका कैसे फॉर्मेशन हो रहा है। हम्म, तो यहाँ पे जैसे first signal TGF beta is encoded vegetal localized maternal mRNA. TGF beta, जैसे कि जब हमने Nieuwkoop Center आपको बताया था तो वहां पे हमने बताया था कि देखिए यहाँ पे देखिए टीजीएफ बीटा आपको दिख रहा है, ठीक है। टीजीएफ बीटा कहाँ का सिग्नल है? ये टीजीएफ बीटा वेजिटल सेल्स का सिग्नल है। और टीजीएफ बीटा सिग्नल होता क्या है? नोडल और वेज वन, नोडल और veg, veg one. Nodal related protein को हम लोग एक और नाम, एक और उसका होता है जेड एन आर वन, ठीक है। नोडल रिलेटेड प्रोटीन को जेड एन आर वन कहते हैं। बहुत सारे प्रोटीन्स और मॉलिक्यूल्स का इन्वॉल्वमेंट है, इसलिए इसको आपको एक आध बार और पढ़ना पड़ेगा, मतलब आप रिवीजन करिएगा तब आपको अच्छे से समझ में आएगा। First signal TGF beta is encoded by vegetal localized maternal mRNA. Vegetal cells में, वेजिटल जो सेल्स होती है वहां पे एक टीजीएफ बीटा होता है, हम्म? तो एमआरएनए सिग्नल वेज वन, जैसा हमने बताया कि टीजीएफ बीटा और वेज वन कहाँ पे होते हैं? वेजिटल सेल्स में होते हैं। Dorsal mesoderm induce, induced by high level of veg one mRNA, vegT induces T domain protein required for endoderm formation. कहने का मतलब यह है कि इंडोडर्म की फॉर्मेशन कैसे होती है। इंडोडर्म की फॉर्मेशन ऐसे होती है कि अगर जैसे ये आप देख रहे हैं, एक मिनट रुकिए, ये वेस्टी एमआरएनए है, ठीक है। वेस्टी कहाँ पे पाए जाते हैं? ये आपका एम्ब्रियो है, यहाँ पे वेस्टल सेल्स है, यहाँ पे वेस्टी एमआरएनए पाया जाता है जो कि मैटरनल एमआरएनए होता है, बिफोर फर्टिलाइजेशन ही पाया जाता है। ये जो वेस्टी आरएनए है ये वेस्टल सेल्स में पाया जाता है, ठीक। ये, ये जब, आ, जब ये, आ, एमआरएनए ट्रांसलेशन होके वेस्टी प्रोटीन बनाता है तो यही जाके आगे चल के क्या स्पेसिफाई करता है? इंडोडर्म, ठीक है। ये इंडोडर्म को स्पेसिफाई करता है। वही बात यहाँ पे लिखी हुई है कि क्या होता है, high level of veg one mRNA vegT induces T domain protein. VegT क्या बनाता है? एक टी डोमेन प्रोटीन बनाता है जो कि इंडोडर्म के फॉर्मेशन के लिए इंपॉर्टेंट होता है। तो आपको क्या याद रखना है? ये याद रखना है कि वेजिटल सेल्स पर, वेजिटल पोल पर एक, अ, प्रो-, अ, वेस्टी एमआरएनए पाया जाता है, वेस्टी एमआरएनए पाया जाता है वो क्या करता है, वो जब ट्रांसलेट होता है तो वेस्टी प्रोटीन बनाता है, वो वेस्टी प्रोटीन इंडोडर्म के फॉर्मेशन को स्पेसिफाई करता है, ठीक है। सेकेंड सिग्नल, तो पहला सिग्नल इस तरह से ये हो गया। दूसरा सिग्नल क्या है कि beta catenin high concentration near the Nieuwkoop centre, ये भी अभी हम लोगों ने जस्ट पढ़ा है कि जो Nieuwkoop Center के पास में क्या होता है कि बीटा कैटिन का कॉन्सेंट्रेशन हाई होता है। हम्म, फिर dorsal mesoderm is induced by NK cells, ये भी आपको पता, Nieuwkoop Center. तो डोर्सल मेसोडर्म कहाँ से स्पेसिफाई होता है, Nieuwkoop Center से स्पेसिफाई होता है, क्योंकि वहां पे ही तो क्या हुआ था कि बीटा कैटनिन न्यूक्लियस के अंदर गया था, जो हम लोगों ने अभी बात की। Containing signal produced by high level of veg one, vegT and beta catenin. मतलब क्योंकि Nieuwkoop Center कहाँ से आ रहा है, वेज, वेजिटल पोल से आ रहा है ना, Nieuwkoop Center का जो इफेक्ट आ रहा है, तो वहां पे जो जब मेसोडर्म की फॉर्मेशन होती है तो वहां पे क्या क्या चीजें हाई होती हैं, बीटा कैटिन का कॉन्सेंट्रेशन हाई होता है, वेस्टी का कॉन्सेंट्रेशन हाई होता है। The maternal mRNA vegT and veg one are vegetal localized after first signal, ठीक है, फर्स्ट एंड सेकंड सिग्नल के बाद ये जो होते हैं, ये कहाँ पे वेजिटल पोल पे लोकलाइज हो जाते हैं फर्स्ट और सेकंड सिग्नल के बाद। Cortical rotation cause accumulation of beta catenin, cortical rotation के थ्रू एक्यूमुलेशन होता है बीटा कैटिन का, जो रिजल्ट जो क्या करता है veg one, vegT, T C R L F, ये हम अभी आगे बताएंगे। और beta catenin at vegetal pole dorsal most position arises the dorsal to ventral gradient of Z N R activity. अब क्या होता है, अब यहाँ पे आप बहुत शॉर्ट में समझ लीजिए कि क्या होता है कि बिफोर फर्टिलाइजेशन, बिफोर फर्टिलाइजेशन, एक मिनट, बिफोर फर्टिलाइजेशन क्या हो रहा है कि एक पाया जाता है वेस्टी एमआरएनए। वेस्टी एमआरएनए क्या करता है, वेस्टी एमआरएनए वेस्टी प्रोटीन बनाएगा और वो बनाता है आगे चल के आ, क्या बनाएगा, एक्टोडर्म की, सॉरी एंडोडर्म की फॉर्मेशन करता है। इसके बाद तो जो वेस्टी प्रोटीन बन गई, क्योंकि वेस्टी प्रोटीन जो बनी है वो क्या करती है, इंड्यूस करती है सॉक्स सेवनटीन प्रोटीन को। वेस्ट, जैसे सपोज कि ये आपका एम्ब्रियो है, यहाँ पे क्या है, वेस्टी प्रोटीन है, ठीक है, वेस्टी प्रोटीन इंड्यूस हो गया, मतलब वेस्टी एमआरएनए से वेस्टी प्रोटीन बने, वेस्टी एमआरएनए यहाँ तो अपना इंडोडर्म तो स्पेसिफाई कर ही लिया। इसके बाद ये क्या करता है, ये यहाँ पे जाके, हम्म, हाँ, ये क्या करता है, वेस्टी प्रोटीन को बनाने के लिए एक और प्रोटीन को इंड्यूस कराता है, सॉक्स सेवनटीन, सॉक्स सेवनटीन प्रोटीन को इंड्यूस कराता है, वेस्टी प्रोटीन सॉक्स सेवनटीन को इंड्यूस कराता है और स्पेसिफाई हो जाता है किसमें, मीन्स इंडोडर्म में। इसके बाद जो सॉक्स सेवनटीन बना, ये क्या करता है, ये इंड्यूस करता है कि सिक्रीट करे nodal related protein in vegetative region. मतलब कि यहाँ पे जो सॉक्स सेवनटीन बना है किसकी वजह से बना था, वेस्टी की वजह से सॉक्स सेवनटीन बना था।
सॉक्स 17 क्या करता है, nodal related protein, nodal related protein जिनको हम लोग जो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो ये लिखा है ना J Z N R, Z N R, तो नोडल रिलेटेड प्रोटीन को हम लोग क्या बोलते हैं, जेड एन आर, ठीक है, जेड एन आर यहाँ पे हम लिख दे रहे हैं, नोडल जेड एन आर भी बोलते हैं, जेड एन आर। तो सॉक्स 17 क्या करता है, इंड्यूस करता है नोडल रिलेटेड प्रोटीन को इन वेज रीजन में, इंड्यूस तो वेज रीजन में करता है, फिर ट्रांसफर करता है मार्जिनल जोन में, और मार्जिनल जोन कहाँ है, मीजोडर्म में, ठीक है, मीजो, मीजो सॉरी मीजोडर्म या मार्जिनल जोन में ट्रांसफर करता है। एक्टिवेट स्मैट टू, यहाँ पे स्मैट टू को एक्टिवेट करता है, स्मैट टू को एक्टिवेट कैसे करता है, फॉस्फोराइलेट करके, और प्रोड्यूस इओम सॉरी ईओएमएस और एक्स जेब्रा या एक्सब्रा, जो भी आप बोलिए, जेब्रा प्रोटीन या एक्सब्रा, जो आप जो भी प्रोनाउंसिएशन इसका करना चाहें, प्रोटीन को करता है और ये स्पेसिफाई करता है मीजोडर्म को। अभी फिर से आप समझ लीजिए कि बिफोर फर्टिलाइजेशन क्या होता है, वेज मतलब वेजिटेटिव पोल पर वेस्टी एमआरएनए पाया जाता है। ये वेस्टी एमआरएनए फिर क्या होता है, फर्टिलाइजेशन जब हो जाता है, जब ये सारे प्रोसेस हो रहे होते हैं, तो ये वेस्टी एमआरएनए क्या बनाता है, वेस्टी प्रोटीन बनाता है। ये प्रोटीन क्या इंड्यूस कराती है, सॉक्स 17 को। ये सॉक्स 17 क्या बनाने में हेल्प करता है, इंडोडर्म। इंडोडर्म स्पेसिफाई हो गया। इसके बाद ये सॉक्स 17 एक और फैक्टर को रिलीज कराती है जिसका नाम है जेड एन आर, या इसको कहते हैं नोडल रिलेटेड प्रोटीन। ये जो नोडल रिलेटेड प्रोटीन जब एक्सप्रेस होती है तो ये ट्रांसफर होती है कहाँ पे, मार्जिनल जोन में, मीन्स की मीजोडर्म वाले जोन में ट्रांसफर होती है। वहां पे ये एक्टिवेट कराती है स्मैट टू को, ठीक है, स्मैट टू को एक्टिवेट कराएगी। स्मैट टू जब एक्टिवेट होता है तो ये क्या कराता है, ये एक्सप्रेस कराता है ईओएमएस, ठीक है, ईओएमएस और एक्सब्रा जीन को, और ये जीन मीजोडर्म को स्पेसिफाई कर देते हैं। तो इंडोडर्म स्पेसिफाई हो गया, मीजोडर्म स्पेसिफाई हो गया, और जिनको कोई सिग्नल नहीं मिल रहा है, जिनको कोई इंडक्शन नहीं मिल रहा है, वो क्या बना लेते हैं, एक्टोडर्म बना लेते हैं। समझ में आई बात, सबको समझ में आई? इतना समझ में आया कि फिर से समझाएं इसको? ठीक, तो फिर से एक बार सुन लीजिए कि वेस्ट, वेस्ट, सॉरी वेस्टल पोल पे वेस्टी एमआरएनए पाया जाता है बिफोर फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन के बाद ये जो वेस्टी, जो ये वेस्टी है ये प्रोटीन बनाएंगे, ये प्रोटीन बना के सॉक्स 17 को एक्टिव करेंगे, सॉक्स 17 को रिलीज कराएंगे। ये सॉक्स 17 इंडोडर्म का स्पेसिफिकेशन कर देगा। ये सॉक्स 17 दूसरी एक और प्रोटीन को रिलीज कराएंगे जिसका नाम है नोडल रिलेटेड प्रोटीन या जेड एन आर।
ये जेड एन आर या नोडल रिलेटेड प्रोटीन क्या करती है कि ये ट्रांसफर होती है मार्जिनल जोन, जहां पे मीजोडर्म बनने वाला, वहां पे ये प्रोटीन जाके स्मैट टू को एक्टिवेट कराती है। स्मैट टू जब एक्टिवेट होती है तो ये एक्सप्रेस कराती है ईओमेस, ठीक है, ईओमेस कहाँ, ईओमेस और एक्सब्रा जीन को, और ये जब जीन एक्सप्रेस होते हैं तो स्पेसिफिकेशन हो जाता है मेसोडर्म का। और जहां कोई इंडक्शन नहीं मिल रहा है, क्योंकि ऊपर से जैसे वेज, वेजिटल सेल से इंडक्शन मिल रहा है मीजोडर्म को, है ना, इंडोडर्म से मीजोडर्म को इंडक्शन मिल रहा है, और जहां पे कोई इंडक्शन नहीं मिल रहा है वहां पे एक्टोडर्म बन गया, मीन्स कि यहाँ की सेल्स एक्टोडर्म बना लेती हैं। तो इस तरीके से इंडोडर्म, मीजोडर्म और एंडो एक्टोडर्म का फॉर्मेशन हो जाता है। हम्म जैसे कि यहाँ पे एक डायग्राम बना हुआ है, मीजोडर्म के इंडक्शन को बताया गया है। Mesoderm induction and organizer formation by interaction of beta catenin and TGF beta protein. TGF beta कहाँ पाए जाते हैं? वेस्टल पोल्स पे पाए जाते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या वेस्टी और वेज वन, ये यहाँ पे एम आर एन ए पाए जाएंगे, यही प्रोटीन आगे चल के बनाएंगे। हम्म इसके बाद यहाँ पे ये बीटा कैटनिन है। फिर यही जो आगे चल के हमने क्या बताया था कि जेड एन आर को, जेड एन आर को एक्सप्रेस कराते हैं नोडल रिलेटेड जीन को। ये जेड एन आर जो आपको दिख रहा है, ये इसकी एक्सप्रेशन अगर देखेंगे तो इसकी एक पर्टिकुलर पैटर्न होती है। जेड एन आर की एक्सप्रेशन डोर्सल पे ज्यादा होती है, है ना, और वेंट्रल साइड पे कम होती है। हम्म, और आगे चल के यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे एक मीन्स मेसोडर्म का फॉर्मेशन हो जाता है। यहाँ पे एक बीएमपी की भी ग्रेडियंट होती है और डब्ल्यू एन टी एट की भी, अभी आगे इसकी भी बात होगी, ठीक है। इसमें यहाँ पे जो ये आप देख रहे हैं, हम्म, यहाँ पे जो ये आप देख रहे हैं, यहाँ पे जो रेड वाली पोर्शन है ये बीएमपी की एक्सप्रेशन है, और बीएमपी में भी आपको एक ग्रेडियंट दिख रहा है, यहाँ पे आपको दिख रहा है ज्यादा ग्रेडियंट, यहाँ पे कम, मीन्स कि मोस्ट डोर्सल वेंट्रल साइड में बीएमपी की ग्रेडियंट क्या है, हाई है। हम्म इसके बाद यहाँ पे क्या है, Organizer की एक्टिविटी शो हो रही है। हम्म, तो यहाँ पे बीएमपी की एक्सप्रेशन नहीं हो रही, तो मतलब अब दूसरा एक और चीज आ गया कि जो बीएमपी फोर है उसकी एक्सप्रेशन कहाँ हो रही है, वेंट्रल साइड में एक्सप्रेशन ज्यादा हो रही है। डोर्सल साइड में जहां Organizer है वहां बीएमपी नहीं है, जहां Organizer है वहां बीएमपी नहीं है, मतलब बीएमपी को इनहिबिट करके रखा गया होगा कहां पे, Organizer पे। तो इसका मतलब Organizer कुछ और भी प्रोटीन बनाती होगी जो कि बीएमपी को इनहिबिट करके रख रहा है, ठीक। तो यहाँ पे क्या है कि बीटा कैटनिन नोडल, नोडल जो रिलेटेड प्रोटीन है, Organizer है ना, ये Organizer को किस तरीके से यहाँ पे Organizer का फॉर्मेशन हो रहा है। Veg T, veg one nodal related का कॉन्सेंट्रेशन क्या है, लो है, ठीक है, यहाँ पे लो है, और ये क्या वेंट्रल मीजोडर्म का फॉर्मेशन करेंगे। मतलब कि जहां बीटा कैटनिन है वहां पे नोडल रिलेटेड एक्सप्रेशन हाई है। देखिए यहाँ पे क्या है, यहीं पे बीटा कैटनिन हाई था, ठीक है, यहाँ पे क्या था, बीटा कैटनिन सबसे ज्यादा था, याद होगा आपको डोर्सल साइड में। जहां पे बीटा कैटनिन हाई है वहां पे नोडल रिलेटेड भी हाई है। देखिए ये जो ग्रीन वाला दिख रहा है ये नोडल प्रोटीन है, यहाँ पे नोडल भी हाई है, और यहीं पे बनता है ऑर्गेनाइजर, यहीं पे बनता है ऑर्गेनाइजर। जहां पे वेज टी, वेज टी मतलब कि इस साइड में वेज टी, वहां पे क्या है, नोडल रिलेटेड प्रोटीन क्या है, कम है। यहाँ पे जहां पे कम होती है वहां पे क्या होता है कि वेंट्रल मीजोडर्म, यहाँ पे वेंट्रल मीजोडर्म, जहां पे यहाँ पे क्या हो जाएगा कि नोडल रिलेटेड प्रोटीन का भी कॉन्सेंट्रेशन कम है। और अगर बीएमपी की बात करें तो बीएमपी का अपोजिट है, कॉन्सेंट्रेशन कहाँ हाई है, वेंट्रल साइड में। इतना समझ में आया? लालिमा क्या पूछ रही है? जो वेजटी है वो एक्चुअली में इंडोडर्म की फॉर्मेशन कर रही है, लेकिन वेजटी जो सॉक्स 17 बनाता है वो नोडल फैक्टर को रिलीज कराता है। तो मीन्स कि आप ये कह सकते हैं कि वो इंडक्शन करता है, यहाँ पे इंडक्शन हो रहा है, ठीक है। फॉर्मेशन एज इट इज हम वेज, जो वेस्ट, वेस्टल सेल्स हैं वो वेस्टी की वजह से तो <clears throat> पूरा स्पेसिफाई हो जाती है इंडोडर्म में, लेकिन मीजोडर्म में इंडक्शन हो रहा है, ठीक है, इंडक्शन कराती हैं मीजोडर्म का। इतना समझ में आया सबको कि फिर से रिपीट करें? ठीक, तो आपको क्या समझना है, समझ में आ गया? आप लोगों को समझ में आना चाहिए, रिपीट तो हम कितने बार भी कर सकते हैं। हम्म, ठीक है, तो आप आ, समझ में आ गया ना एकदम अच्छे से कि बीटा कैटनिन जहाँ ज़्यादा है वहाँ पे नोडल की कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है और वहाँ पे बीएमपी की कॉन्सेंट्रेशन कम होगी। इसका मतलब कि ऑर्गेनाइजर ने बीएम ऑर्गेनाइजर कुछ ऐसा रिलीज कर रहा होगा जो कि बीएमपी को यहाँ इनहिबिट करके रखा होगा, अभी हम आगे बताएंगे, ठीक। तो जहाँ बीटा कैटनिन है वहाँ नोडल रिलेटेड का कॉन्सेंट्रेशन हाई है, वहीं पे ऑर्गेनाइजर है। जहाँ पे जो वेस्टी और वेजवन है वो क्या कर रहे हैं, वहां पे नोडल रिलेटेड का जहां कॉन्सेंट्रेशन कम है वहां पे वेंट्रल मीजोडर्म, यहाँ पे वेंट्रल मीजोडर्म का फॉर्मेशन होगा, ठीक। अब इसके बाद हम लोग आगे, हाँ, बीएमपी की हम लोग बात कर रहे थे, ठीक है। तो बीएमपी, जैसा हमने बताया कि बीएमपी क्या हो रहा है कि बीएमपी डोर्सल साइड में उसके इनहिबिटर्स पाए जाते हैं, ठीक है, मीन्स की, और डोर्सल में क्या है, Organizer है, तो Organizer के पास बीएमपी के इनहिबिटर्स होते हैं। हम्म, तो पहले तो हम लोग बीएमपी देख लें क्या करता है। The nervous system form from the region of ectoderm. अब क्या होता है कि मीजोडर्म, एक्टोडर्म, इंडोडर्म बन गया, डोर्सल वेंट्रल बन गया, ठीक है। अब इसके बाद क्या होता है, और एंटीरियर पोस्टीरियर भी बन गया, क्योंकि जहां डोर्सल पोर लिफ की शिफ्टिंग होती है, जो मीन्स की जब कॉर्टिकल रोटेशन होता है और शिफ्टिंग होती है जो सेल्स की, तो वो आगे चल के वही एंटीरियर पोस्टीरियर डिसाइड कर देते हैं। तो फिर अब नर्वस सिस्टम बनेगा, है ना, क्योंकि जब सारी चीजें बन गई डोर्सल वेंट्रल तो न्यूरलेशन होगा, न्यूरलेशन में क्या होगा, नर्वस सिस्टम बनेगा, नोटोकॉर्ड बनेगा, एपिडर्मिस बनेगी। तो अब होता क्या कि जब नर्वस सिस्टम बनता है फ्रॉम एक्टोडर्म, एक्टोडर्म से क्या बनता है, नर्वस सिस्टम बनता है, that is protected by epidermal induction. अब एपिडर्मल इंडक्शन के थ्रू प्रोटेक्शन होता है। अब वो कैसे होता है, क्योंकि सेम एक्टोडर्म, एक्टोडर्म ही है, वो कब बनाएगी नर्वस सिस्टम और कब बनाएगी वो क्या, एपिडर्मिस, है ना, यही तो मेन इंपॉर्टेंट फैक्टर है। The default fate of ectoderm is to become a neural tissue. Ectoderm का डिफॉल्ट फेट है न्यूरल टिश्यू बनाने का। The certain part of embryo induce the ectoderm to become epidermal tissue by secreting BMP. अब होता क्या है कि जब बीएमपी का सिक्रीशन होता है, वहां पे क्या होता है, वहां पे बनने लगती है एपिडर्मिस, और जहां बीएमपी के सिक्रीशन को इनिबिट करके रखा जाता है वहां पे बनता है न्यूरल टिश्यू, ठीक है, जो कि न्यूर मतलब न्यूरल प्लेट या फिर आगे चल के नर्वस सिस्टम बनाएंगे। तो बीएमपी का काम क्या है कि जब एपिडर्मिस, एक्टोडर्म से जब एपिडर्मिस बनानी है तो बीएमपी होना चाहिए, जब एक्टोडर्म से न्यूरल प्लेट बनानी है या नर्वस सिस्टम बनाना है तो बीएमपी इनिबिटेड होना चाहिए, क्योंकि न्यूरलेशन, नोटोकॉर्ड या ब्रेन डेवलपमेंट तो सारा चीज तो डोर्सल से ही शुरू होगा भाई, वहीं पे सारा Organizer है, सारी चीजें वहीं पे हैं। तो वहां पे कुछ ऐसे इनिबिटर्स होते हैं जहां पे बीएमपी को इनिबिट करके रखा जाता है कि वो क्या करे, वो बनाए, क्या बनाए, <clears throat> न्यूरल, मतलब कि वो डोर्सल साइड में इसको इनिबिट करके रखा जाए जिससे कि वहां पे नर्वस सिस्टम की डेवलप, डेवलपमेंट हो पाए। अगर इसको नहीं इनिबिट किया जाएगा डोर्सल साइड पे तो ये एपिडर्मिस बना लेगी, तो वहां नर्वस सिस्टम नहीं बन पाएगा। The organizer tissue act by secreting molecule that block BMP, thereby Allowing ectoderm protected by these BMP inhibitors to become neural tissue. जो हम कह रहे हैं कि कि क्या होता है कि जब न्यूरल टिश्यू का फॉर्मेशन करना है वहां पे बीएमपी को इनहिबिट करके रखना होगा, और अगर बीएमपी इनहिबिट करके रखा जाएगा तभी काम हो पाएगा, तभी न्यूरल टिश्यू बन पाएगा, नहीं तो नहीं बन पाएगा। तो ऑर्गेनाइजर कुछ ऐसे मॉलिक्यूल्स को सिक्रीट करता है जो कि इनहिबिट करके रखे बीएमपी को डोर्सल साइड में या जहां पे न्यूरल टिश्यू बनने वाला है। तो वो बीएमपी इनहिबिटर्स कौन-कौन से होते हैं? वो बीएमपी इनहिबिटर्स जो कि सिक्रीट होते हैं ऑर्गेनाइजर से, वो होते हैं नोगिन, कॉर्डिन, फॉलीस्टैटिन। ठीक है, तो जैसे कि इस वाले डायग्राम में हम एक मिनट, यहाँ पे आप देख रहे थे ना, इस डायग्राम में आपने ये देखा था कि यहाँ पे देखिए क्या है कि ये बीएमपी है, ये आपको बीएमपी दिख रहा है रेड कलर का, तो रेड कलर का ये बीएमपी आपको दिख रहा है, ये कहाँ पे है? ये वेंट्रल साइड में, ये ऑर्गेनाइजर है, यहाँ पे बीएमपी को इनहिबिट करके रखा गया। ये जो ऑर्गेनाइजर है, ये ऑर्गेनाइजर क्या प्रोड्यूस कर रहा है? प्रोड्यूस कर रहा है नॉगिन, फॉलिस्टैटिन, है ना, कॉर्डिन, ये कुछ प्रोटीन्स हैं, नॉगिन, कॉर्डिन, फॉलिस्टैटिन, ये प्रोटीन हैं जो कि बीएमपी को इनहिबिट करके रखते हैं। तो डोर्सल इस साइड में, इस साइड में बीएमपी की एक्सप्रेशन इनहिबिट रहेगी, यहाँ पे बीएमपी को इनहिबिट किया जाएगा और यहाँ पे बीएमपी एक्सप्रेस रहेगी। तो इस तरीके से जब बीएमपी, और यहीं पे आगे चल के, अभी आगे हम दिखाएंगे आपको डायग्राम, आगे चल के यहीं पे न्यूरल टिश्यू बनेगा, यहीं पे, क्योंकि यहाँ पे बीएमपी है ही नहीं तो यहाँ पे न्यूरल टिश्यू बन जाएगा। समझ में आई बात? तो यहाँ पे क्या होगा, noggin, chordin, follistatin, BMP inhibitors हैं, ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है। ठीक, अब इसके बाद तो अब इनमें तीनों में से नॉगिन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि नॉगिन से क्वेश्चन अक्सर पूछ लिए जाते हैं, तो हम लोग नॉगिन के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। इंजेक्शन ऑफ नॉगिन एमआरएनए, अगर सपोज एक कोई एक सेल स्टेज एम्ब्रियो है और इसमें क्या किया गया कि, और इसको यूवी इरेडिएटेड कर दिया गया, ठीक है, ये यूवी इरेडिएटेड है, मतलब कि ये सब कुछ खराब हो चुका है, ये अब कुछ भी बनाने की कैपेबिलिटी में नहीं है, लेकिन इसमें नॉगिन का अगर इंजेक्शन लगा दिया जाता है तो क्या देखा गया, द इरेडिएटेड, सॉरी क्या हुआ, आप लोग को स्लाइड दिख रही है?
अभी दिख रही है स्लाइड? कौन सी स्लाइड दिख रही है आप लोग को? बीएमपी वाली स्लाइड दिख रही है? बीएमपी वाली स्लाइड, अच्छा ठीक है। हम्म, तो ये हम कहाँ पे थे, क्या बता रहे थे? हाँ, कॉर्डिन, नॉगिन, फॉलिस्टेटिन के बारे में बता रहे थे ना, हाँ, रोल ऑफ नॉगिन। तो यहाँ पे देखिए नॉगिन, नॉगिन का क्या किया गया कि सपोज कि यहाँ पे एक ये लिया गया एम्ब्रियो और इसको यूवी इरेडिएटेड कर दिया गया, मीन्स कि इसको पूरी तरह से ख़राब कर दिया गया, अब ये कुछ डेवलप करने की कैपेबिलिटी नहीं रखता है। फिर इसमें इंजेक्ट किया गया नॉगिन, ठीक है, नॉगिन को इंजेक्ट किया गया, तो क्या देखा गया, the, the injection of noggin, same line आपके एग्जाम में पूछी गई है, injection of noggin mRNA into one cell UV irradiated embryo completely rescued the dorsal axis and allow the formation of com-, complete embryo. Means कि नॉगिन के पास इतनी कैपेबिलिटी है जो कि Organizer से सिक्रीट होता है, ये क्या कर रहा है, पूरा का पूरा एक्सिस का फॉर्मेशन करा दे रहा है, ठीक है, क्योंकि ये सिक्रीट कहाँ से हो रहा है, Organizer से, और नॉगिन ने ही किसको इनहिबिट करके रखा है, बीएमपी को, ठीक है। बीएमपी को जब इनहिबिट करता है तो वहां पे डोर्सलाइजेशन हो जाता है, जहां पे नहीं इनहिबिट करता है वहां पे क्या होता है, वहां पे क्योंकि वहां तो वैसे भी बीएमपी नहीं है, बीएमपी तो डोर्सल साइड, Organizer तो डोर्सल साइड में, तो नॉगिन डोर्सल साइड में ही सिक्रीट होगा, तो वहां पे वेंट्रल बन जाता है जहां पे बीएमपी रहता है, और जहां पे बीएमपी इनहिबिट कराया जाता है नॉगिन से वहां पे डोर्सलाइजेशन हो जाता है। तो इसलिए यहाँ पे क्या हो गया कि ये क्या देख रहे हैं कि कंप्लीट एम्ब्रियो की फॉर्मेशन हो जाती है। The mRNA sequence for the noggin protein suggest that strongly that it is secreted protein. ये प्रोटीन सिक्रीटेड होती है, जैसे नॉगिन, फॉलिस्टेटिन, कॉर्डिन, है ना, सिक्रीटेड प्रोटीन है। Noggin bind to BMP four, BMP two and inhibit their binding to receptor. मतलब कि कहने का मतलब यह है कि जो भी बीएमपी भी तो एक पाथवे चलाता है ना, तो बीएमपी, अ, जो नॉगिन होता है ये बीएमपी को इनहिबिट कर देता है और बीएमपी अपना पाथवे नहीं चला पाता है, तो वहां पे डोर्सलाइजेशन हो जाता है। लेकिन राइट मतलब वेंट्रल साइड में बीएमपी, क्योंकि वहां नॉगिन है ही नहीं, तो बीएमपी वहां पे अपने पाथवे करके वहां पे वेंट्रलाइजेशन होता है। तो बेसिकली नॉगिन का काम क्या क्या है, क्योंकि जब सिर्फ नॉगिन को यूवी रेडिएटेड, अ, इसमें एम्ब्रियो में डाला गया तो पूरा का पूरा एक्सिस बन गया, तो इसका मतलब क्या है कि नॉगिन सॉरी, नॉगिन क्या करता है, Organizer के फेट का प्रोटेक्शन करता है, मीजोडर्म को डोर्सलाइज करता है, सेकेंडरी एक्सिस का फॉर्मेशन करता है। ये रोल है नॉगिन के, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग यहाँ पे एक डायग्राम बना, इससे हम लोग और अच्छे से समझ लेते हैं चीज़ों को कि ये देखिए, ये एनिमल पोल है, ठीक है, ये वेस्टल पोल है, ये मार्जिनल जोन है, ठीक है, जो कि आगे चल के मीजोडर्म बनाएगा, ठीक है। इस मीजोडर्म में यहाँ पे Organizer होगा, ठीक है। इस Organizer में कौन-कौन से मॉलिक्यूल सिक्रीट हो रहे हैं, chordin, noggin, follistatin, Z N R, nodal related protein भी हमने बताया था। नोडल रिलेटेड प्रोटीन कहाँ ज्यादा होती है, डोर्सल साइड में, जो हमने ग्रीन कलर की आपको दिखाई थी, तो जेड एन आर भी इसी साइड में ज्यादा है। हम्म, और ये किसको इनहिबिट करके रख रहे हैं, ये बी एम पी फोर। देखिए बी एम पी फोर की एक्सप्रेशन को ये इन लोगों ने इनहिबिट करके रखा है, तो बी एम पी फोर की एक्सप्रेशन यहाँ तो वेंट्रल साइड में तो हो रही है, लेकिन डोर्सल साइड में बी एम पी फोर को इनहिबिट करके रखा है। किसने इनहिबिट किया, chordin, noggin, follistatin, Z N R three ने। हम्म, और क्योंकि बी एम पी यहाँ है ही नहीं, ठीक है, क्योंकि जब बी एम पी को इनहिबिट कर दिया गया तो बी एम पी अपने आसपास के एरिया में भी तो, क्योंकि भाई ये, ये सिक्रीटेड प्रोटीन है, तो प्रोटीन सिक्रीटेड है तो वो अपना मॉर्फोजन वाला इफेक्ट तो दिखाएंगी, तो ये आसपास के एरिया में भी अपना इफेक्ट शो कर रही हैं। तो यहाँ क्या हो रही है कि जो यहाँ की एक्टोडर्म है, यहाँ पे बी एम पी है नहीं, तो यहाँ पे न्यूरल एक्टोडर्म बन जाएगी। क्योंकि यहाँ पे बी एम पी है, ठीक है, यहाँ पे बी एम पी है तो ये एपिडर्मल बना लेगी। तो बी एम पी जहां है वहां पे क्या बन जाएगा, एपिडर्मल बन जाएगी एक्टोडर्म से। और जहां बी एम पी इनहिबिटेड है वहां पे एक्टोडर्म से क्या बन जाएगा, न्यूरल टिश्यू का फॉर्मेशन हो जाएगा। समझ में आए? ये भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसको अच्छे से समझ लीजिए कि बी एम पी जहां पे है वो क्या, बी एम पी क्या कर रहा है, अगर बी एम पी नहीं है, अगर बी एम पी नहीं है तो न्यूरल टिश्यू बन जाएगा, हम्म, अगर बी एम पी है तो एपिडर्मिस बन जाएगा। लेकिन दोनों ही बन किससे रहे हैं, दोनों ही बन रहे हैं एक्टोडर्म से। तो एक्टोडर्म का स्पेसिफिकेशन न्यूरल मीन्स की एक्टोडर्म का स्पेसिफिकेशन कैसे हो रहा है, न्यूरल टिश्यू में या फिर एपिडर्मिस, दो में से एक चीज बन रही है, ठीक है। तो या तो एपिडर्मिस जहां बनेगी वहां पे बी एम पी होगा, और जहां न्यूरल टिश्यू बनेगा वहां पे बी एम पी इनहिबिटेड होगा, ठीक है। हाँ, बी एम पी फ्रेंड है एपिडर्मिस का, इस तरह से हम लोग समझ सकते हैं कि बी एम पी फ्रेंड है एपिडर्मिस का। हम्म, तो इस तरीके से ये हो गया, ठीक। अब इसके बाद the beta catenin complex with T C F three to form transcription. हाँ, अब जब हम लोग वहां पे बात कर रहे थे, कहाँ पे, रुकिए, यहाँ पे हमने बताया था कि बीटा कैटनिन न्यूक्लियस के अंदर चला गया, तो न्यूक्लियस के अंदर जाके बीटा कैटनिन करता क्या है वो भी तो हमें पता होना चाहिए कि वो अंदर जाके कर क्या रहा है बीटा कैटनिन। बीटा कैटनिन जब न्यूक्लियस के अंदर जाता है तो वहां पे एक ट्रांसक्रिप्शन मतलब कि एक जीन होता है। अब यहाँ पे देखिए, हम्म, बीटा कैटनिन यहाँ पे न्यूक्लियस के अंदर आ गया।
बीटा कैटेनिन न्यूक्लियस के अंदर आया, आने के बाद आप यहाँ पे देखिए ये एक T C F three protein है, ये आप देख पा रहे हैं ग्रीन कलर की T C F three protein है, ये यहाँ पे बाइंड करी हुई है। जब, और ये जीन कौन सा है, सियामोइस जीन, ठीक है, सियामोइस जीन। अब याद रखिए ये क्या है, सियामोइस जीन है। सियामोइस जीन ने क्या करके रखा, अब देखिए यहाँ पे ये, यहाँ पे बीटा कैटेनिन डिग्रेडेड है, कहाँ पे, वेंट्रल साइड में। यहाँ पे बीटा कैटेनिन स्टेबलाइज है क्योंकि न्यूक्लियस के अंदर चला गया, कहाँ पे, डोर्सल साइड में। तो अब यहाँ पे देखिए कि क्या होता है, वेंट्रल साइड में क्या हो रहा है और डोर्सल साइड में क्या हो रहा है। क्योंकि वेंट्रल साइड में तो बीटा कैटेनिन न्यूक्लियस के अंदर जाता नहीं है, तो होता क्या है कि न्यूक्लियस के अंदर एक जीन होता है सीएमओएस जीन, उस सीएमओएस जीन को T C F three protein repress करके रखती है, T C F three protein repress करके रखती है। और सीएमओएस जीन बहुत इंपॉर्टेंट है, समझ लीजिए आप डेवलपमेंट के लिए, अभी आप इतना समझिए। हम्म, तो अब यहाँ पे क्या हो गया कि सीएमओएस भाई इनहिबिटेड है, आ, क्योंकि repressor C F three, T C F three repressor की तरह काम कर रहा है। अब जब बीटा कैटेनिन न्यूक्लियस के अंदर डोर्सल साइड में गया था तो ये क्या कर रहा है कि ये जो येलो येलो दिख रहा है ये बीटा कैटेनिन है, इस बीटा कैटेनिन ये टी सी एफ थ्री के पे बाइंड करता है। अब ये टी सी एफ थ्री जो रिप्रेसर की तरह काम कर रहा था अब वो एक्टिव, एक्टिव हो जाएगा, ठीक है, एक्टिवेटर की तरह काम करेगा क्योंकि उसने बीटा कैटेनिन से बाइंड कर लिया। तो न्यूक्लियस के अंदर बीटा कैटेनिन जाके सीएमओएस जीन के ट्रांसक्रिप्शन को एक्टिवेट करा देता है। कैसे कि टी सी एफ थ्री ने बाइंड करके रखा है सीएमओएस जीन को, रिप्रेस करके रखा है, लेकिन जैसे ही बीटा कैटेनिन न्यूक्लियस के अंदर जाता है सीएमओएस जीन का एक्टिवेशन हो जाता है, ट्रांसक्रिप्शन होने लगता है क्योंकि बीटा कैटेनिन इससे बाइंड कर लेता है और सीएमओएस जीन, सीएमओएस जीन सीएमओएस प्रोटीन बनाने लगेगा। सीएमओएस प्रोटीन ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर का काम करेगा किसके लिए, गूस क्वाइट जीन के लिए। गूस क्वाइट जीन पाया जाता है और आपको पता है कि गूस क्वाइट जीन ऑर्गेनाइजर के लिए कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। गूस क्वाइट जीन हमने भी इससे पहले बताया था कि गूस क्वाइट जीन ऑर्गेनाइजर के पूरी एक्टिविटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो गूस क्वाइट जीन को एक्टिव करने के लिए सीएमओएस प्रोटीन बननी चाहिए, सीएमओएस प्रोटीन बनने के लिए बीटा कैटेनिन को न्यूक्लियस के अंदर आना चाहिए। तो यहाँ पे क्या होता है कि ये सीएमओएस प्रोटीन ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर का काम करता है और गूस क्वाइट प्रोटीन बनने लगती है और फिर ऑर्गेनाइजर की एक्टिविटी ऑन हो जाती है और डोर्सलाइजेशन हो जाता है। तो यहाँ पे क्या है, induction of organizer in dorsal mesoderm. हम्म, यहाँ पे क्या हो रहा है कि एक तरीके से ऑर्गेनाइजर का डोर्सल मीजोडर्म में इंडक्शन हो रहा है। भाई क्यों इंडक्शन हो रहा है, बीटा कैटेनिन के through. Goosecoid appear to be essential for specifying dorsal mesoderm. Goosecoid बहुत इंपॉर्टेंट है डोर्सल मीजोडर्म को स्पेसिफाई करने के लिए। Goosecoid expression occur when there is a synergism between between protein TGF beta signal secreted by vegetal cells. TGF signal कौन कौन से, वही नोडल प्रोटीन है ना, हमने अभी ऊपर बताया था nodal related protein, ZNR protein. तो यहाँ पे इस तरीके से ये हो जा रहा है। साथ में यहाँ पे हमने आपको स्मैड टू की भी बात बताई थी, तो यहाँ पे देखिए ये, ये जब गूस्क्वाइड जीन का एक्सप्रेशन होना है तो स्मैड टू भी मिलके काम करता है, मतलब कि सियामोइस प्रोटीन भी चाहिए, स्मैड टू या स्मैड फोर भी चाहिए, ये दोनों मिलके गूस्क्वाइड को एक्टिव करते हैं। जब गूस्क्वाइड प्रोटीन बनती तो Organizer की एक्टिविटी एक्टिव हो जाता है Organizer, ठीक है। तो गूस्क्वाइड हो गया। The siamois product and TGF beta signal, TGF beta signal कौन से है, SMAD two, SMAD four, TGF beta signal हो गए, गूस्क्वाइड और सियामोइस प्रोटीन दोनों मिलके क्या करते हैं, can activate goosecoid gene in the organizer. Organizer के गूस्क्वाइड जीन को एक्टिव कर देंगे। The goosecoid gene can activate other gene that cause the organizer to function. अब सबसे पहले गूस्क्वाइड मतलब कि Organizer के लिए गूस्क्वाइड एक बहुत इंपॉर्टेंट जीन है, जिस जब Organizer को अपने आगे के जीन को एक्टिव करना है तो उससे पहले गूस्क्वाइड जीन को एक्टिव होना होगा। गूस्क्वाइड जीन एक्टिव होकर गूस्क्वाइड प्रोटीन बनानी होगी। वो गूस्क्वाइड प्रोटीन बनाने के लिए डोर्सल साइड में क्या होना चाहिए, डोर्सल साइड में बीटा कैटिन न्यूक्लियस के अंदर होना चाहिए, तभी ये सारा प्रोसीजर होगा। और जब ये होगा तो Organizer का गूस्क्वाइड एक्टिविटी ऑन हो जाएगा। समझ में आया सबको? समझ में आया सबको? समझ में आया? हम्म, ठीक है। तो अब इसके बाद फिर ये कुछ प्रोटीन्स हैं, जैसे कि मतलब बहुत सारे प्रोटीन्स का इन्वॉल्वमेंट होता है। अभी मीन्स कि एम्फीबियन का डेवलपमेंट बहुत बड़ा वो है, बट फिर भी बहुत कोशिश किया है समराइज़ करने का कि आपको कम में ही सारा चीज़ पता चल जाए। तो इसमें ये कुछ न्यूक्लियर प्रोटीन है, फिर भी आप उनको देख सकते हैं कि कौन कौन से प्रोटीन, जैसे ये सब तो कॉर्डिन, डिकॉफ, ये सारी प्रोटीन भी हैं, ये सब भी इन्वॉल्व होती हैं, ठीक। अब इसके बाद लेकिन जो मेन मेन है वो सब हमने आपको बता दिया है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अच्छा एक मिनट रुकिए। अब इसके बाद हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा कुछ समराइज़ कर लेते हैं। समराइज़ करने का मतलब ये है कि पूरा जितना भी पढ़ा है उसको हम लोग बहुत शॉर्ट में समझते हैं। शॉर्ट में ये समझते हैं कि एक्टोडर्म और मीजोडर्म और इंडोडर्म, ये तीन चीज़ें बनती हैं। मीजोडर्म में Organizer का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। Grey crescent level, grey crescent से क्या बनता है, इनिशियल मीन्स की इनिशिएशन ऑफ क्या होता है, गैस्ट्रुलेशन, ठीक है, इनिशिएशन ऑफ gastrulation होता है। ब्लास्टोसील बनती है, ठीक है, ब्लास्टोसील बनती है, वो ब्लास्टोसील कैविटी आगे चल के आर्केंट्रॉन में चेंज हो जाती है, ठीक है, आर्केंट्रॉन में चेंज होती है। और इसके बाद गैस्ट्रुलेशन में क्या होता है, मतलब कि जब गैस्ट्रुलेशन का प्रोसेस शुरू होता है तो वहां पे क्या होता है, इन्वेजिनेशन होता है किसका, बॉटल सेल्स का। Invagination of bottle cells, bottle cells invaginate करके क्या बनाती हैं, ब्लास्टोपोर बनाती हैं। फिर इन्वोल्यूशन होता है, इन्वोल्यूशन किस में होता है, इन्वोल्यूटिंग मार्जिनल जोन में इन्वोल्यूशन होता है, जिससे कि डोर्सल मीजोडर्म बनता है, ठीक है, डोर्सल मीजोडर्म बनता है। इसके बाद एपिबोली होती है, एपिबोली के थ्रू क्या बनता है, एपिबोली के थ्रू एक्टोडर्म का फॉर्मेशन होता है, ठीक है, इतना हम लोगों ने पढ़ा था। तो इस तरह से फिर बॉटल नेक जब इन्वेजिनेट करके आगे चल के वो ब्लास्टोसील को रिप्लेस कर देती है आर्केंट्रॉन से, ठीक है, ब्लास्टोसील को आर्केंट्रॉन से रिप्लेस करा दे करा दिया जाता है, और इस तरह से फिर जो वेजिटेटिव सेल्स होती हैं वो क्या बनाती हैं, इंडोडर्म का फॉर्मेशन कर लेती हैं, ठीक। और एपिबोली के थ्रू एक्टोडर्म बनता है, मीजोडर्म बन गया। अब इसके बाद अगर स्पेसिफिकेशन की बात करें तो वेजटी, जो वेजटी जो कि वेजिटल पोल पे एमआरएनए पाया जाता है, ये एमआरएनए आगे चल के क्या करता है, ये सॉक्स सेवनटीन को, मतलब ये प्रोटीन बनाएगा, ये प्रोटीन बनाता है, प्रोटीन बना के सॉक्स सेवनटीन को एक्टिव कराता है। सॉक्स सेवनटीन ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर की तरह काम करेगा और ये क्या करता है, तो जब ये सॉक्स सेवनटीन वेस्टल पोल पे बनने लगता है तो वहां पे बन जाता है इंडोडर्म, ठीक है। ये सॉक्स सेवनटीन नोडल रिलेटेड प्रोटीन को, नोडल रिलेटेड प्रोटीन जैसे कि जेड एन आर है ना, जेड एन आर को एक्सप्रेस कराता है और ये ट्रांसफर होता है कहाँ पे, ये ट्रांसफर होता है मार्जिनल जोन पे, ठीक है, मार्जिनल जोन पे ट्रांसफर होगा। ट्रांसफर होने के बाद वहां पे क्या स्पेसिफिकेशन करेगा, वहां पे स्मैड टू को एक्टिव करेगा, स्मैड टू को एक्टिव करके दो जीन को और एक्टिव करेगा, ईओमेस एंड एक्स ब्रा जीन को, और ये स्पेसिफाई कराएंगे मीजोडर्म को, ठीक है। मीजोडर्म का स्पेसिफिकेशन हो गया, तो इंडोडर्म बन गया, मीजोडर्म बन गया, ठीक। इसके बाद फिर जहां पे कोई सिग्नल नहीं बनेगा तो वो क्या हो जाएगी, नो सिग्नल, मतलब नो इंडक्शन, तो वहां पे क्या हो गया, एक्टोडर्म बन गया, ठीक है, ऊपर की साइड में एक्टोडर्म बन गया। अब इसके बाद फिर बीएमपी की अगर हम लोग बात करें तो Organizer में, ठीक है, Organizer में बीएमपी इनहिबिटर्स होते हैं, ठीक है, Organizer में बीएमपी इनहिबिटर्स पाए जाते हैं, ठीक है। Organizer में एक डब्ल्यूएनटी इनहिबिटर भी पाए जाते हैं, ठीक है, ये हम आपको मेंशन कर दे रहे हैं, हमने हालांकि वहां बताया नहीं। डब्ल्यूएनटी इनहिबिटर होते हैं और बीएमपी इनहिबिटर होते हैं, कहाँ पे, Organizer में। तो दो तरह के इनहिबिटर होते हैं। तो बीएमपी इनहिबिटर जैसे कि नॉगिन, कॉर्डिन, फॉलिस्टैटिन, हमने जैसा अभी ऑलरेडी आपको बताया, या नोडल रिलेटेड प्रोटीन, हम्म, और जो डब्ल्यूएनटी इनहिबिटर होते हैं, क्योंकि अभी कुछ प्रोटीन हमने और भी आपको बताया, शायद आप सोच रहे होंगे उनका कहाँ इन्वॉल्वमेंट है, तो डब्ल्यूएनटी इनहिबिटर कौन कौन से होते हैं, जैसे कि सेरेब्रस प्रोटीन, ठीक है, और F R Z B protein. ये आप जो हमने प्रोटीन के यहाँ पे एग्जाम्पल दिए हैं, देखिए यहाँ पे, आ, यहाँ पे सेरेब्रस प्रोटीन, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सेरेब्रस प्रोटीन लिखा हुआ है, फिर ये F R Z B protein, तो ये सब क्या है, ये डब्ल्यू एन टी इनिबिटर्स हैं, ठीक है, ये डब्ल्यू एन टी इनिबिटर्स हैं। हम्म, डिकॉफ, डिकॉफ, तो आपको ये पता होना चाहिए, इसलिए हमने यहाँ पे शॉर्ट में इसके आपको डिटेलिंग में मत जाइए, लेकिन आप इतना याद रखिए कि बीएमपी इनिबिटर्स कौन से हैं और डब्ल्यू एन टी इनिबिटर्स कौन से हैं। और डब अब बीएमपी का एक और मीन्स बीएमपी की तरह एक और भी प्रोटीन होती है नॉरिन, ठीक है, आप याद रखिएगा, बीएमपी की तरह एक और प्रोटीन होती है नॉरिन, ठीक है, वो कहीं कहीं पे आपको नॉरिन भी मिल सकता है। अब इसके बाद तो ये तो इतना तो हो गया आपका क्या कि ये कैसे कैसे मीजोडर्म, एक्टोडर्म, एंडोडर्म बना। हम्म, फिर इसके बाद कैसे Organizer में बीएमपी के एक्सप्रेशन में बीएमपी के लिए कौन से कौन लोग इनिबिटर हैं, कौन लोग नहीं इनिबिटर हैं, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग थोड़ा सा और देख लेते हैं, जैसे कि एक्टोडर्म की जब फॉर्मेशन हो रही है, एक्टोडर्म से ही एक्टोडर्म से दो चीजें बनती हैं, या तो न्यूरल इंडक्शन होगा और या तो एपिडर्मल इंडक्शन होगा, ठीक। तो डिफॉल्ट मतलब डोर्सल साइड में, डोर्सल साइड में जो न्यूरल की इंडक्शन होती है वो डिफॉल्ट होती है, हाँ, और जहां पे एपिडर्मिस बनता है वहां पे क्या होती है, बीएमपी होता है, ठीक। तो मतलब कि डिफॉल्ट, क्योंकि वहां पे बीएमपी, क्योंकि Organizer है वहां पे, और Organizer है तो वहां इनिबिटर, बीएमपी के इनिबिटर ऑलरेडी होंगे, तो डिफॉल्ट एक्सप्रेशन है वहां पे न्यूरल, सॉरी न्यूरल टिश्यू की। लेकिन एपिडर्मिस कहाँ बनती है, जहां पे बीएमपी होता है, ठीक है, जहां पे बीएमपी होता है। तो जैसे इस वाले डायग्राम में आप देख रहे हैं कि ये एपिडर्मल ब्लू बन गया, ये न्यूरल टिश्यू बन गया। तो यहाँ पे डिफॉल्ट इसलिए कहा गया क्योंकि यहाँ पे इनिबिटर Organizer से बन रहे हैं तो वो तो अपना यहाँ पे प्रभाव शो करेंगे, और यहाँ पे बीएमपी क्योंकि अपना काम करेगा तो इसलिए ये क्या है, बीएमपी के प्रेजेंस में एपिडर्मल सेल्स बनते हैं, ठीक। तो इतना आपने समझा। अब इसके बाद कुछ हम एक चीज और यहाँ पे मेंशन करना चाहेंगे कि जो एक्टोडर्म होता है, एक्टोडर्म से ही तीन चीजें बनती हैं, ठीक है, कौन कौन सी। एक एक्टोडर्म से एपिडर्मिस बनती है, ठीक, दूसरे एक्टोडर्म से ट्रंक एंड स्पाइनल कॉर्ड बनेगी, ठीक है, और तीसरे एक्टोडर्म से ही हेड और ब्रेन बनता है, क्योंकि भाई न्यूरल टिश्यू भी तो इसी से बनता है। तो अब यहाँ पे मेन ध्यान रखने वाली बात है कि जब एपिडर्मिस बनेगी तो वहां पे बीएमपी और डब्ल्यूएनटी दोनों ही रहेंगे, ठीक है, ये तो आप समझ गए होंगे, अभी तक हम लोग इतनी बात कर रहे थे, बीएमपी और डब्ल्यूएनटी दोनों ही रहेंगे। जहां पे ट्रंक बनती है और जहां पे स्पाइनल कॉर्ड बनता है वहां पे बीएमपी के तो इनिबिटर होते हैं, बीएमपी के तो इनिबिटर होते हैं। बीएमपी के इनिबिटर कौन कौन से, वही कॉर्डिन, फॉलिन और कौन से, कॉर्डिन, फॉलिन, फॉलिस्टैटिन, सेरेब्रस, ये सब क्या है, इनहिबिटर्स हैं बीएमपी के, लेकिन डब्ल्यू एन टी एक्टिव रहता है, ठीक। लेकिन जहां हेड और ब्रेन बनती है वहां पे क्या होता है, वहां पे बीएमपी के भी इनहिबिटर होते हैं और डब्ल्यू एन टी के भी इनहिबिटर होते हैं, ठीक। तो बीएमपी के इनहिबिटर वही कॉर्डिन, फॉलिन, नॉगिन, और डब्ल्यू एन टी के इनहिबिटर वही डिकॉफ, हम्म, इसके बाद सेरेब्रस और एफ आर जेड बी। अभी ये क्लियर हुआ? बहुत गंदा हम लिख रहे हैं लेकिन फिर भी आप लोग प्लीज समझने की कोशिश करिएगा कि यहाँ पे क्या हो रहा है कि एक्टोडर्म है, ठीक है, एक्टोडर्म से ही एपिडर्मिस बनता है, एक्टोडर्म से ही ट्रंक और स्पाइनल कॉर्ड बनती है, एक्टोडर्म से ही ब्रेन और हेड बनता है। जब एक्टोडर्म से एपिडर्मिस बनती तो वहां पे बीएमपी डब्ल्यूएनटी दोनों का पाथवे एक्टिव रहता है। जब एक्टोडर्म से ट्रंक और स्पाइनल कॉर्ड बनती तो बीएमपी को इनहिबिट करा दिया जाता है, लेकिन डब्ल्यूएनटी पाथवे एक्टिव रहता है। हम्म, जब हेड और ब्रेन बनता है तो उस समय बीएमपी भी इनहिबिटेड रहता है, डब्ल्यूएनटी पाथवे भी इनहिबिटेड रहता है। बीएमपी के इनहिबिटर कॉल, कॉर्डिन, फॉलीस्टैटिन और नॉगिन होता है। डब्ल्यूएनटी के इनहिबिटर डिकॉफ, सेरेब्रम और एफआरजेडबी होता है। हेड रीजन में जैसे कि हमने यहाँ पे बताया था कि देखिए हेड रीजन में ये क्या हो रहा है, बीएमपी भी इनहिबिट, बीएमपी भी इनहिबिट है और डब्ल्यूएनटी भी इनहिबिट है। तो यहाँ पे देखिए लिखा है in head region the addition of set of protein Cerebrus, F R Z B, Dickkopf block the W N T signal from the ventral and lateral mesoderm, ठीक, तो वही बात यहाँ पे लिखी गई। अब इसके बाद अगर हम लोग लेफ्ट राइट की बात करें तो डोर्सल वेंट्रल हो गया, एंटीरियर पोस्टीरियर हो गया, है ना। इसके बाद फिर हम लोगों ने मीजोडर्म, एक्टोडर्म, एंडोडर्म का स्पेसिफिकेशन कर लिया। अब क्या बचा, अब बचा लेफ्ट राइट, ठीक है। अगर लेफ्ट राइट की बात करें तो आपको पता है कि लेफ्ट राइट एक्सिस में जेड एन आर वन तो आपको पता ही है, हम्म, नोडल रिलेटेड प्रोटीन की एक्सप्रेशन होती है। हम्म, नोडल रिलेटेड प्रोटीन की एक्सप्रेशन, जब लेफ्ट राइट का एक्सप्रेशन होता है तो Z N R protein P I T X, P I T X two को एक्सप्रेस कराएगी लेफ्ट साइड में, ठीक। जैसे कि सपोज ये, अब ये भाई लेफ्ट है, है ना, और ये राइट है, मान लीजिए हम इसको लेफ्ट राइट इस तरह से मान लेते हैं। तो जेड एन आर एक्टिविटी क्या करती है, Z N R activity P I T X को क्या कराती है, मीन्स, uh, इंड्यूस कराती है, और ये लेफ्ट हो जाती है। और जहां पे जेड एन आर एब्सेंट होता है, हम्म, आप इसको डोर्सल वेंट्रल से मत कोरिलेट करिएगा, हम बस सिर्फ आपको बता रहे हैं लेफ्ट राइट। तो लेफ्ट राइट में कहा जेड एन आर जहां बनता है वहां पे क्या हो जाएगा कि P I T X one का इंडक्शन होगा, और P I T X one induction होगा तो वो लेफ्ट साइड बन जाएगी। जेड एन आर जहां एब्सेंट है, जहां नहीं है, वहां पे P I T X express होगा नहीं, तो क्या हो जाएगा कि वो राइट साइड बन जाएगी, ठीक है। तो इतना ही यहाँ पे वही चीज लिखी, the left right axis appear to initiate fertilization through wedge one protein. इतना आप डिटेल में पढ़िए, बस ये समझ लीजिए कि जेड एन आर वन जो नोडल रिलेटेड प्रोटीन है एक्टिवेट करती है expression of P I T X का, और जिससे कि लेफ्ट साइड बन जाती है, और जब नहीं एक्सप्रेशन करा पाती है तो वो राइट साइड बन जाती है। तो ये लेफ्ट राइट एक्सेस हो जाता है, ठीक। तो ये था एम्फीबियन का डेवलपमेंट।